हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम EVS 2 का चैप्टर 16 करेंगे, जिसका नाम है कैंपेन इन द साउथ. इसके हम क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिया, अगर आप नहीं देखे तो देख लो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में मैंने एक लिंक दिया, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको चौथी क्लास के सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे, ठीक है। चलो अभी स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या है। पहले देखो कि आपको फिल इन द ब्लैंक्स, मतलब बच्चों आपको ये खाली जगहों को भरना है। इसमें देखो एक क्या है, Venkoji Raje was looking after Shahaji Raje's dash jagir in the south. आपका ऑप्शन देखो क्या है, वेलोर, तंजावुर, बैंगलोर। आपका आंसर क्या रहेगा, तंजावुर, ठीक है। ये आपका आंसर है। मतलब बच्चों वेंकोजी राजे जो है वो शाहजी राजे की जो ये जागीर थी उसकी देखभाल करते थे साउथ में जो थी, ओके। बी में देखो क्या है, the capital of Qutb Shah kingdom was dash. आपका आंसर क्या है, गोलकोंडा। ऑप्शन क्या है देखो आपको, दिल्ली, जिंजी, गोलकोंडा। आपका आंसर रहेगा गोलकोंडा, ओके। मतलब कि जो कुतुब शाह का जो किंगडम था वहाँ का कैपिटल क्या था, गोलकोंडा था। जैसे देखो बच्चों आज इंडिया का कैपिटल दिल्ली है, वैसे ये कुतुब शाह के किंगडम का कैपिटल गोलकोंडा था, ओके। आगे देखो अभी आपको क्या सी में, the fort of Gingee is to the south of Madras. मतलब बच्चों ये आपका आंसर देखो मद्रास है। आपका ऑप्शन क्या देखो, कोचीन, मद्रास, मैसूर। आपका आंसर रहेगा मद्रास। मतलब बच्चों जो ये किला है जिंजी का, ये कहाँ पे है, ये साउथ में, मद्रास के साउथ में है, ठीक है। और अभी आगे देखते हैं क्या है, यहाँ पे देखो अभी आगे आपको क्या दिया हुआ है, डी में क्या है, Jijabai died only 12 days after Shivaji's coronation ceremony. आपका आंसर है 12 डेज। आपका ऑप्शन है देखो 12 डेज, 1 मंथ, 20 डेज। तो आपका आंसर है 12 डेज। मतलब बच्चों कि जो जीजाबाई थी, शिवाजी महाराज की जो मम्मी थी, वो शिवाजी के राजा बनने के 12 दिन बाद ही उन, वो उनकी डेथ हो गई थी, ओके। आगे देखो क्या है, ई में क्या है, Shivaji Maharaj died in the year 1680 AD। आपका आंसर क्या रहेगा, 1680। ऑप्शन क्या है देखो, 1678, 1680, 1690। मतलब बच्चों कि शिवाजी महाराज आ, कभी उन, आ, उनकी डेथ हुई थी 16 एडी में। शिवाजी महाराज की डेथ 1680 एडी में हुई थी, ओके। आगे देखते हैं, चलो आगे आपको क्या है, यहाँ पे देखो अभी आपको सेकंड में है write the answer in one sentence. मतलब बच्चों आपको ये, ये जो सवाल है इसको जवाब देने हैं। पहले क्या देखो, why did Shivaji Maharaj want to meet Venkoji Raje. मतलब बच्चों जो शिवाजी महाराज थे उन्हें वेंकोजी राजे से क्यों मिलना था। आपका आंसर क्या है, Shivaji Maharaj wanted to meet Venkoji Raje to resolve the dispute regarding the ancestral jagir in the south and persuade him to help in the work of Swaraj. मतलब बच्चों शिवाजी महाराज इसलिए वेंकोजी राजे से मिलना चाहते थे क्योंकि वो चाहते थे जो भी आ, पहले की जागीर की वजह से इनके बीच में जो भी झगड़ा है वो सुलझ जाए, और वो उन्हें सम, आ, समझाना चाहते थे ताकि वो उनकी स्वराज जो है वो बनाने में हेल्प करें, स्वराज के निर्माण में हेल्प करें, ठीक है। आगे देखो बी में क्या है, what appeal was made by Shivaji Maharaj to Venkoji Raje.
मतलब बच्चों कि शिवाजी शिवाजी राजे ने क्या अपील वेंकोजी राजे से किया था, ठीक है। आंसर क्या है आपका? Shivaji Maharaj made an appeal to Venkoji Raje to help him in the work of Swaraj. मतलब बच्चों शिवाजी महाराज ने वेंकोजी राजे से ये रिक्वेस्ट की थी कि वो उन्हें स्वराज का निर्माण या आप बोल सकते हो स्वराज बनाने में हेल्प करे, मदद करें, ठीक है। ये शिवाजी महाराज ने वेंकोजी राजे से ये रिक्वेस्ट की थी, ओके। आगे देखो क्या है आपको, यहाँ पे देखो सी में आपको क्या है, what did Shivaji Maharaj say in his letter to Venkoji Raje. मतलब बच्चों शिवाजी महाराज ने जो चिट्ठी लिखी थी वेंकोजी राजे को, उसमें उन्होंने क्या कहा था? आपका आंसर क्या है? In his letter to Venkoji Raje Shivaji Maharaj had stated do not put your trust in your enemies, follow the path of valour. मतलब बच्चों जो लेटर लिखा था शिवाजी महाराज ने वेंकोजी राजे को, उन्होंने उस लेटर, उस चिट्ठी में ये कहा था कि अपने दुश्मनों पर भरोसा मत करो और मतलब बच्चों बहादुरी ये सब का जो रास्ता है वो चुनो, ओके। आगे देखो क्या है, अभी देखो आपको थर्ड में देखो आपको क्या है, गिव रीजंस। गिव रीजन मतलब बच्चों आपको वजह बतानी है। ये क्या है, Shivaji Maharaj planned a campaign of the south. मतलब बच्चों शिवाजी महाराज ने आप बोल सकते हो सेना लेके वो साउथ की तरफ, उत्तर की तरफ गए। तो इसका आंसर क्या रहेगा, Shivaji Maharaj planned a campaign of the south because there was a threat of Aurangzeb attacking the Maratha kingdom. मतलब बच्चों शिवाजी महाराज जो थे वो अपनी सेना आप बोल सकते हो लेके गए उत्तर की तरफ, क्योंकि वहाँ पे खतरा था कि औरंगजेब वहाँ पर हमला कर देगा, मराठा किंगडम जो वहाँ पर था उस पर हमला कर देगा औरंगजेब, इसलिए वो लेकर गए थे। He wanted to create a strong base in the south and thereby resist the Mughal attack. और शिवाजी चाहते थे कि वो वहाँ पे एक बहुत ही बहुत ही कड़ी सेना, वहाँ पे सेना का बेस बनाए, सेना का कैंप वहाँ पे लगाए साउथ में, उत्तर में, ताकि वो मुगल जो है वो लोग अटैक नहीं कर पाए, वो लोग हमला नहीं कर पाए वहाँ पर, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे आपको क्या दिया यहाँ पे देखो बी में क्या है, Shivaji Maharaj what Shivaji Maharaj wrote to Venkoji Raje and try to persuade him to change his ways. मतलब बच्चों शिवाजी महाराज ने लेटर लिखा वेंकोजी राजे को, चिट्ठी लिखा और उन, उन्होंने उनको समझाने की कोशिश की वो कि वो अपना रास्ता बदल दे। आपका आंसर क्या है, Shivaji Maharaj wrote to Venkoji Raje and try to persuade him to change his ways because Venkoji Raje Venkoji Raje return to Thanjavur without even taking leave of Shivaji Maharaj. मतलब बच्चों शिवाजी महाराज ने चिट्ठी वेंकोजी राजे को लिखा और उनको समझाने की कोशिश की कि वो अपना रास्ता बदल ले, क्योंकि जो वेंकोजी राजे थे वो वापस आए थे तंजावुर बिना शिवाजी महाराज से पूछे, बिना उनकी परमिशन लिए। Venkoji Raje's army had attacked Shivaji Maharaj army from Thanjavur. और जो वेंकोजी राजे हैं इनकी आर्मी ने शिवाजी महाराज के सेना पर हमला कर दिया था, ठीक है। तो इसलिए शिवाजी महाराज उनको समझा रहे थे। अभी देखते हैं आगे क्या है आपको।
तो बच्चों यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी इसके अगले वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला वीडियो, वीडियो भी मिले। एंड अब इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ लो और लर्न करो ताकि आपके फुल मार्क्स है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.